जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे rajasthang gk से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके police एग्जाम के साथ साथ ras, reet, si, ldc, lab assistant और राजस्थान के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छे तरीके से अटेम्प्ट कीजिएगा। हर क्वेश्चन को डिटेल के साथ डिस्कस करूँगा, आपके एग्जाम में एज it is प्रश्न टपकने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी चोटी श्रृंखला दक्षिण अरावली में अवस्थित है? हम सभी को पता है दोस्तों कि नाग पहाड़ जो स्थित है वो मध्य अरावली वाले में, तो हम ये बोलेंगे कि ये जो स्थित है ये कहाँ पे स्थित है? अजमेर में स्थित है। तो ये तो आएगा नहीं इसमें, ये आप ध्यान रखिएगा। रघुनाथगढ़ की बात करें तो ये दोस्तों सीकर में स्थित है और नाग पहाड़ के बारे में ऊंचाई ध्यान रखिएगा 795 इसकी ऊंचाई बनने वाली है। इसके अगर नेक्स्ट की बात करूँ तो रघुनाथगढ़ जो है वो 1055 इसकी ऊंचाई है। मैंने चोटियों वाले वीडियो में बता रखा है। रघुनाथगढ़ अपनी कहाँ पे? सीकर में स्थित है। तारागढ़ की अगर मैं बात करूं तो आप ध्यान रखिएगा 874 तारागढ़ की है और ये भी कहाँ पर स्थित है? अजमेर में। अचलगढ़ की अगर बात करें तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पे? सिरोही में। और अचलगढ़ चोटी की जो ऊंचाई है वो 1380 है। तो आपको ये सारे फैक्ट ध्यान रखने हैं। मैंने सारी चोटियाँ आपको बता दी है कौन सी चोटी कहाँ पे है। आप आसानी से देख सकते हैं कि दक्षिण अरावली में जो जिला आता है वो सिरोही आता है। इसी की सबसे ऊंची चोटी चोटी आती है 1722 मीटर वाली। कल मैंने गलती से जल्दबाजी में जो 1022 के समथिंग बता दिया था, आप ध्यान रखिएगा 1722 या 1727 आपको डेटा मिलता है, जो भी ऑप्शन में मिले उसे करेक्ट कीजिएगा। तो आपका यहाँ पे सही उत्तर कौन सा होने वाला है? अचलगढ़ इस प्रश्न का अपना सही उत्तर दोस्तों होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उससे पहले मैं आपको सारी उत्तरी अरावली की चोटियों की ऊंचाई रिवाइज करवा देता हूँ। वैसे मैंने पहले सेपरेट वीडियो बना रखा है, लेकिन क्योंकि ये आपकी rajasthan police और राजस्थान के एग्जाम के लिए है तो मैं आपको कंप्लीट रूप से रिविजन करवा रहा हूँ जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है? तो 920, आप ध्यान रखिएगा। खो चोटी की ऊंचाई इतनी है। खो कहाँ पे? जयपुर में स्थित है। ये सारी की सारी ये वाली जो चोटियाँ हैं ये आपकी कहाँ पे? तो आप ध्यान रखिएगा जयपुर में है। बरवाड़ा की अगर मैं बात करूँ तो आपको ध्यान रखना है 786 बरवाड़ा की ऊंचाई है। जयगढ़ की बात करें तो लगभग 648 जयपुर जयगढ़ की दोस्तों ऊंचाई है। नाहरगढ़ की बात करूँ तो मैंने ट्रिक बता रखी है 599। मनोहरपुरा की बात करूँ तो 747 करके मन को हर लिया। बेराट की बात करूँ तो 704 है। तो फिर से रिवाइज करवा रहा हूँ। खो की ऊंचाई 920 है, बरवाड़ा की ऊंचाई 786 है, जयगढ़ की ऊंचाई 648 है और आपकी नाहरगढ़ की ऊंचाई 599 है। इसके बाद ही मनोहरपुरा की ऊंचाई की बात करूँ 747 करके मन को हर लिया और 704 बेराट की ऊंचाई है। रघुनाथगढ़ की अभी बात की थी 1055 है दोस्तों। याद कैसे रखेंगे? 5-5 इंजेक्शन रघु को दो बार लगाए, टोटल कितने? 10 इंजेक्शन लगाए। बाबाई की ऊंचाई की बात करूँ तो 7-8 लोग मिल गए बाबा का झुंझुना बजाते हैं, ऐसे याद रख सकते हैं। तो बाबाई की ऊंचाई 780 होने वाली है। बरोच की बात करूं तो बेरोज की ऊंचाई है 792। तो आप ध्यान रखिएगा राजस्थानी भाषा में बोलते हैं बेरा होना मतलब कि साथ में होना। 7 और 2 अगर साथ में होंगे तो टोटल कितना बनेगा? 9। बिलाली की बात करूं तो 775 बिलाली की ऊंचाई है, ध्यान रखिएगा। बालागढ़ की अगर बात की जाए तो इसकी ऊंचाई कितनी है? 597 इसकी ऊंचाई है। सरिस्का की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो आपको ध्यान रखना है सरिस्का की ऊंचाई 677, इसको ध्यान रखिएगा। भानगढ़ की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा 649, भानगढ़ की ऊंचाई कितनी है? 649 है। और सीरावास जो है इसकी ऊंचाई कितनी है? 651 है। एक ही बार में सारी ऊंचाई याद हो जाएगी। अगर आपने मेरा चोटियों वाला वो वीडियो देख रखा है तो आपके एग्जाम में दावा है कि आपका एक भी प्रश्न गलत नहीं हो सकता। I hope आपको ये सारी उत्तरी अरावली की चोटियाँ पता चल गई होगी, अच्छे तरीके से इनको ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, झालावाड़ का पठार अवस्थित है, ध्यान रखिएगा झालावाड़ का पठार कहाँ पर अवस्थित है, आपको ध्यान रखना है। झालावाड़ का पठार दोस्तों कहाँ पे आता है? हाड़ौती के पठारी क्षेत्र में झालावाड़ का पठार आता है। बात करें कुछ इस टाइप से तो इस प्रकार से ये विस्तारित क्षेत्र माना जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। ये वाला जो भाग है ये झालावाड़ वाला भाग है दोस्तों, इसमें ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो क्षेत्र है वो कौन सा है? डग क्षेत्र है और एक क्षेत्र है कौन सा? गंगधार। तो इन दोनों क्षेत्रों को मिला के बोला जाता है डग गंगधार प्रदेश, इसको ध्यान रखना है। ये वाला जो क्षेत्र है ये कौन सा है? झालावाड़, और झालावाड़ का पठार माना जाता है। तो ये पठार कौन सा है? झालावाड़ का पठार। ये वाला जो क्षेत्र है वो कौन सा है? डग गंगधार प्रदेश के नाम से जाना जाता है। ये हाड़ौती में स्थित है। बात करें यहाँ की तो इस हाड़ौती के पठारी क्षेत्र में दो तीन चोटियाँ आती है। एक चोटी आती है दोस्तों कौन सी आती है? तो ध्यान रखिएगा सतूर आती है। कितनी? सतूर, तो तीन पाँच तीन। सत्तू क्या करता है? बहुत ज़्यादा तीन पाँच तीन करता है। बात करें अगर एक चोटी की तो वो चोटी आती है कौन सी? कांबा। कौन सी आती है दोस्तों? कांबा, जिसकी ऊंचाई कितनी है? फोर फाइव सिक्स उसकी ऊंचाई है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं जो एक और आती है वो कौन सी है? मुकुंदरा की पहाड़ियाँ। कौन सी पहाड़ियाँ आती हैं? मुकुंदरा की पहाड़ियाँ, जिसकी सर्वोच्च चोटी जो है वो कौन सी है? चांदबाड़ी है, जिसकी ऊंचाई है 517 मीटर। तो ध्यान रखिएगा तीन चोटियां हैं। सतूर जो है वो बूंदी की पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी, कांबा जो है वो ध्यान रखिएगा हम ये बोल सकते हैं रामगढ़ की पहाड़ी वाले क्षेत्र में ऊंची चोटी आती है। मुकुंदरा जो है मुकुंदरा हिल्स की सबसे ऊंची चोटी चांदबाड़ी है। तो आपसे पूछे कि झाला हाड़ौती पठारी क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, आप बताएंगे कौन सी है? तो चंदबाड़ी या चांदबाड़ी के नाम से इसको जाना जाता है। करेक्ट उत्तर आपका हाड़ौती का पठार होगा। मैं इतनी डिटेल इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपके एग्जाम नज़दीक है और उस एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा डिटेल मदद करेगी। अगर आपको आंसर नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं है, केवल ध्यान से सुनिएगा, आपके एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। बात करें किसकी? चंबल और एक तरफ दी हुई है कौन सी? सहायक नदियाँ। चंबल की जो सहायक नदी मानी जाती है वो कौन सी वाली है? तो हम बात करेंगे चंबल की, चंबल की जो सहायक नदी है वो बात करेंगे तो वो कौन सी है? पार्वती नदी। कौन सी है? पार्वती। पार्वती नदी के बारे में मैंने कल भी बताया था, राजस्थान में दो बार प्रवेश करती है, ध्यान रखिएगा। ये दोस्तों ये सीहोर मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र से उद्गमित होती है, तो सीहोर मध्य प्रदेश से उद्गमित होती है और प्रवाहित होती है। बात करें लूणी नदी की, इसकी सहायक नदी मानी जाती कौन सी? जवाई, ठीक है। मारवाड़ का अमृत सरोवर बना हुआ है, ध्यान रखिएगा। अगली नदी जो है वो कौन सी वाली है? माही नदी, जिसकी सहायक नदी कौन सी है? जाखम। छोटी सादड़ी के पहाड़ी क्षेत्र से निकलती कौन सी नदी? जाखम, ध्यान रखिएगा। और बनास की सहायक नदी जो है वो कौन सी वाली है? बेड़च है। गोगुंदा के पहाड़ी क्षेत्र से निकलती कौन सी? बेड़च। तो यहाँ पे अगर हम मैच करें तो पहले लिख देते हैं कौन सा? ए बी सी डी। बात करें ए से मैच करते हैं तो पार्वती, तो ए का तो थ्री मैच हो रहा है। लूणी की अगर मैं बात करूँ तो इसकी सहायक नदी कौन सी? जवाई, तो कौन सा है? Option number four. माही की सहायक की बात करूँ तो फर्स्ट और उसके बाद यहाँ पे टू, तो three four one two, three four one two किसमें? ऑप्शन नंबर फोर में दिख रहा है आपका। यहाँ पे सही उत्तर कौन सा होगा? Option number four. मैं हर क्वेश्चन को कोशिश करूंगा डिटेल के साथ बताऊं जिससे आपके एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। ये सारे क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। डीडवाना, पंचभद्रा और सांभर झीलों में मृदा पाई जाती है, तो ध्यान रखिएगा सोलन चौक मृदा। एग्जाम में जो आंसर माना है वो सोलन चौक को माना है, डायरेक्ट प्रश्न पूछेंगे, इसको ध्यान रखिएगा। पंचभद्रा जो नाम पड़ा है वो पंचा भील के नाम के आधार पर पड़ा है और यहाँ पे नमक का उत्पादन दोस्तों ध्यान रखिएगा मोरली झाड़ी विधि से किया जाता है। सर्वाधिक NaCl की मात्रा पंचभद्रा वाले में ही पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। सांभर झील से राजस्थान का लगभग 8.7% या भारत का 8.7% नमक का उत्पादन होता है, ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और डीडवाना का तो आपको पता ही है, इसकी विशेषता क्या है मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट पूछा है कि जून 2018 में अरावली में अत्यधिक वनोन्मूलन के लिए निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा केंद्र, हरियाणा तथा राजस्थान सरकार को नोटिस जारी किया गया है? वो नोटिस जारी किया गया राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा। अब यहाँ पे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग आपके सिलेबस में बहुत कम रहता है, मैं यहाँ पे राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में आपको पूरी डिटेल बता रहा हूँ, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना की बात करूँ, 23 मार्च 2000 को इसकी स्थापना जयपुर में की गई। इसकी प्रथम अध्यक्ष के रूप में जो बनी थी वो कौन थी, तो ध्यान रखिएगा कांता भटनागर, कांता भटनागर जो हैं फर्स्ट इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए। और ध्यान रखिएगा मद्रास हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश के रूप में इन्होंने कार्य किया था। सदस्य संख्या वर्तमान में बात करूं तो वन प्लस टू का रेशियो चल रहा है, एक अध्यक्ष और दो सदस्य हैं, इसको ध्यान रखिएगा दोस्तों। नियुक्ति की अगर मैं बात करूं तो राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति की जाती है, लेकिन राज्यपाल अपनी मर्जी से नहीं करता है, छह सदस्यीय समिति की सिफारिश पर करता है। ये पटवार के पेपर में प्रश्न पूछा गया है। इस छह सदस्यीय समिति में कौन होते हैं? मुख्यमंत्री, विधानसभा के अध्यक्ष, विधानसभा में विपक्ष के नेता, विधान परिषद के सभापति, विधान परिषद में विपक्ष का नेता और राज्य के जो गृह मंत्री होते हैं उनको आप ध्यान रखिएगा। तो ये छह लोग हैं, प्रश्न पूछेंगे कौन इस समिति का सदस्य नहीं होता है, इसको ध्यान रखना है। कांता भटनागर प्रथम अध्यक्ष के रूप में, सैयद सगीर अहमद द्वितीय, एन के जैनेन्द्र, नगेंद्र कुमार जैन जो है ये एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, प्रकाश टाटिया जी एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, रमेश चंद्र शर्मा जी वर्तमान में है। तो ध्यान रखिएगा पांच वर्तमान में अभी तक राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में रह चुके हैं। पहले प्रावधान था कि हाईकोर्ट का पूर्व रिटायर्ड मुख्य न्यायाधीश, लेकिन अभी केवल पूर्व न्यायाधीश भी इसका क्या बन सकता है, अध्यक्ष बन सकता है। ये चेंजेस इसमें किया है, इसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। मैंने कोशिश की है कि थोड़ी डिटेल के साथ इस क्वेश्चन को डिस्कस करने की। अगर आपके एग्जाम में आता है तो बहुत ज़्यादा संभावना है, या तो पूछेगा टोटल अध्यक्ष और सदस्य को मिला के टोटल कितने हैं, इसका एक गठन कब किया गया, प्रथम अध्यक्ष कौन बने, वर्तमान में कौन है, समिति में कितने सदस्य होते हैं जो सिफारिश करती है, या नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत मौसम विभाग जो विभाग है आईएमडी की परिभाषा के अनुसार भयंकर सूखा होता है जब वर्षा में कमी होती है। कितने प्रतिशत की कमी होती है? 50 प्रतिशत से अधिक अगर कमी हो जाती है तो उस क्षेत्र में सूखा माना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, भारतीय मौसम विभाग की जो यहाँ पे वेधशाला है वो जयपुर में है। बहुत एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, मैं फिर बोल रहा हूँ ये प्रश्न फिर से रिपीट हो जाएगा, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से मरु विकास कार्यक्रम को केंद्र और राजस्थान के द्वारा क्रमशः फंड किया गया। तो बताओ कितना, आपको ध्यान रखना है पिचहत्तर पच्चीस का फंड किया गया। अगर इस योजना में सौ रुपये लगते हैं तो पिचहत्तर रुपये तो दिए हैं केंद्र सरकार ने और पच्चीस रुपये दिए राज्य सरकार ने। रेशो की बात करें तो थ्री रेस टू वन का रेशो बनेगा, इसको ध्यान रखिएगा। पिचहत्तर अनुपात पच्चीस का रेशो यहाँ पे सही उत्तर होने वाला है। अगले प्रश्न की बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में कैसे पूछा गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का आपको चयन करना है। राजस्थान में प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता जो है वो राष्ट्रीय औसत दूध से अधिक है, ये बिल्कुल सही फैक्ट है। अगला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि राजस्थान में ऑपरेशन फ्लड फर्स्ट का प्रारंभ कब किया गया? 1970। ये अलग से सेपरेट क्वेश्चन दोस्तों ऑलरेडी बन चुका है। राजस्थान में जो डेयरी विकास के लिए शीर्ष संस्था ये एग्जाम में पूछी हुई है, तो राजस्थान डेयरी फाउंडेशन, पहली जो डेयरी थी वो पद्मा डेयरी थी, आपको पता है, कमेंट में लिख के बताइए ये कहाँ पर स्थापित की गई थी। तो ये सभी जो कूट हैं वो सारे के सारे सही हैं, इसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन की बात करें तो 2001 से 11 के बीच में किन जिलों की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम रही है? मतलब 10 सालों में सबसे कम जनसंख्या कहाँ पे वृद्धि सबसे कम हुई है, आपको ध्यान रखना है। पाली, झुंझुनू और गंगानगर का वो क्षेत्र आता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जो अपना अगला जो क्वेश्चन है वो, लेकिन थोड़ी सी डिटेल यहाँ पे और भी देख लीजिए। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा आपसे, इसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जनसंख्या जो है राजस्थान की वो छः पिचासी अड़तालीस चार सौ सैंतीस, ध्यान रखिएगा। देश की जनसंख्या का पाँच पॉइंट छः छः प्रतिशत है, ध्यान रखिएगा। अगर भारत में सौ लोग रहते हैं तो पाँच पॉइंट छः छः राजस्थान में रहते हैं। वर्तमान में स्थान की बात करूँ तो सातवां स्थान है, इसको आपको जरूर ध्यान रखना है। जनगणना तो बात करें तो राजस्थान में जनगणना तो दो सौ है, इससे पहले एक सौ पैंसठ था, कितने की वृद्धि हुई है तो पैंतीस की वृद्धि हुई है। एग्जाम में 35 ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा। वृद्धि वाले क्वेश्चन वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है, थोड़ा टफ क्वेश्चन बनेगा। तो राजस्थान का जो जनघनत्व है वो किस जिले के जनघनत्व से मैच खाता है, तो वो सिरोही से मैच खाता है। सिरोही का जनघनत्व लगभग बराबर है। जनघनत्व की दृष्टि से राजस्थान का लगभग अठारहवां स्थान है। बी लगभग आप दो सौ को बीस मान के करें और उसमें से दो घटाएं तो अठारह बनेगा। लिंगानुपात नौ सौ अट्ठाईस है, इससे पहले नौ सौ इक्कीस था, सात की वृद्धि हुई है, इसको ध्यान रखना है, और इक्कीसवां स्थान इसके अंतर्गत आता है। शिशु लिंगानुपात की अगर मैं बात करूं तो ट्रिपल एट है, आठ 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 है और नौ सौ नौ, पहले कितना था नौ सौ नौ, इसमें ध्यान रखिएगा कमी हुई है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर की बात करूं इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत है और स्थान की बात करूं तो लगभग आठवां स्थान है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। शिशु मृत्यु दर की बात करें तो सैंतालीस है, ध्यान रखिएगा एक हज़ार बच्चों पर लगभग सैंतालीस बच्चों की मृत्यु हो जाती है, इसको ध्यान रखना है। मातृ मृत्यु दर की बात करूं तो दो है, इसको ध्यान रखना है। शिशु को जन्म देते समय राजस्थान में लगभग दो माताएं जो है उनकी डेथ होती है, इसको ध्यान रखना है। एसटी जनसंख्या की बात करूं तो 13.5% है। एससी की अगर मैं बात करूं 17.8%, इसको ध्यान रखना है। कार्यशील जनसंख्या एग्जाम में आरएस प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और साक्षरता की अगर मैं बात करूं तो 66.1% साक्षरता यहाँ पे है। तो ये सारे फैक्ट आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। जनसंख्या का लास्ट डेटा यूज हो रहा है, इसलिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में उसके भौगोलिक क्षेत्र का सबसे न्यून वनावरण जो है वो पाया जाता है? हम सभी को पता है चूरू तथा जोधपुर जो है हमेशा इसमें इसी स्थान पर रहते हैं, ध्यान रखिएगा। चाहे नवीनतम रिपोर्ट अभी 2019 वाली आ चुकी है, मैंने ऑलरेडी उसका वीडियो सेपरेटली रूप से बना दिया है। डूंगरपुर और बांसवाड़ा के अधिकांश भाग में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो लाल दोमट मृदा या लाल लोमी मृदा भी इसको कहा जाता है, वो पाई जाती है। डूंगरपुर और बांसवाड़ा का सम्मिलित रूप से जो क्षेत्र कहलाता है वो वागड़ के नाम से जाना जाता है, ये आपको अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। बांसवाड़ा जो है एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, सौ द्वीपों के शहर के नाम से दोस्तों इसको जाना जाता है, काफी इंपॉर्टेंट डेटा है, ध्यान रखिएगा। डूंगरपुर जो है वो पहाड़ों की नगरी के नाम से इसको जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में वर्षा की परिवर्तिता सबसे कम किस क्षेत्र में है? तो आपको ध्यान रखना है कि राजस्थान की अगर मैं बात करूं किसकी, तो उत्तर पूर्वी राजस्थान की बात करूं तो यहाँ पे वर्षा ज्यादा होती है, लगभग हमेशा ही वर्षा होती है, परिवर्तिता बहुत ज्यादा कम देखने को मिलती है। लेकिन बात करूं कि उत्तर पश्चिम क्षेत्र की, तो उत्तर पश्चिम क्षेत्र में परिवर्तिता काफी ज्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे जैसलमेर का सम क्षेत्र आता है, जहाँ पे कभी कभी बारिश हो जाती है, कभी कभी सूखा रह जाता है। सबसे ज्यादा परिवर्तिता तो देखने को मिलती है कहाँ पे? उत्तर पश्चिम क्षेत्र में। सबसे कम देखने को मिलती है उत्तर पूर्वी क्षेत्र में। आपका यहाँ पे सही उत्तर कौन सा होने वाला है? तो आपको ध्यान रखना है जो यहाँ पे जो क्षेत्र, तो परिवर्तिता सबसे कम किस क्षेत्र में देखने को मिलती है? पश्चिमी भाग में ज़्यादा, उत्तर पश्चिम में ज़्यादा देखने को मिलती है जैसलमेर। तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर जो है वो कौन सा बन रहा है? दक्षिण पूर्वी, क्योंकि यहाँ पे ध्यान रखिएगा केवल पूर्वी ऑप्शन में नहीं है। बेराच नदी का उद्गम यहाँ पे गलत दिया हुआ है, बेड़च होगा। बेड़च का उद्गम होता है कहाँ से? गोगुंदा के पहाड़ी क्षेत्र से होता है। वैसे बात करूँ तो आयड़ के नाम से उसको जाना जाता है। उसके बाद ये किस झील में गिरती है तो आपको पता होना चाहिए उदयसागर झील में, और उसके बाद इसका नाम बेड़च हो जाता है। तो यहाँ पे बात की गई है गोगुंदा के पहाड़ी क्षेत्र की। बेराट के पहाड़ियों की अगर मैं बात करूं तो यहाँ से नदी निकलती है दोस्तों, कौन सी नदी? बाण गंगा नदी, जिसको अर्जुन की गंगा और रुंडित सरिता के नाम से जाना जाता है। नाग पहाड़ अजमेर वाले क्षेत्र की अगर बात करें तो नाग पहाड़ अजमेर से निकलती है कौन सी नदी? लूणी नदी। बेराट के पहाड़ी की ऊंचाई हमने पढ़ी थी दोस्तों 704 है। नाग पहाड़ की ऊंचाई कितनी है तो 795 पे, ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश में जावद की पहाड़ियां हैं, जावड़ नहीं है, जावद होगा, यहाँ पे मिसप्रिंट है। तो जावड़ की पहाड़ियों से जो नदी निकलती है वो नदी कौन सी वाली है? तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यहाँ से एक एक नदी तो आती है, वो कौन सी वाली है, तो जावत के पहाड़ी क्षेत्र से नदी आती है। तो हमें ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश में जावत की पहाड़ी क्षेत्र से एक नदी निकलती है, उसको ध्यान रखना है। गोगुंदा के पहाड़ी क्षेत्र से बेड़च निकलती है। एक नदी है वो कौन सी वाली, बनास, जो कहाँ से उद्गमित होती है वो आपको ध्यान रखना है खमनोर के पहाड़ी क्षेत्र से उद्गमित होती है। तो आप मुझे कमेंट में लिख के ये बताइए किन नदियों के संगम पर, किन नदियों के संगम पर दुर्ग बना हुआ है, कौन सा वाला, तो अपना चित्तौड़गढ़ दुर्ग। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश की जो जावत की पहाड़ियाँ हैं वहाँ से जो नदी निकलती है वो कौन सी नदी है, वो नदी कौन सी, गंभीरी नदी। कौन सी नदी है, गंभीरी। जबकि बेड़च जो निकलती है वो कहाँ से निकलती है, तो आपको ध्यान रखना है गोगुंदा की पहाड़ी क्षेत्र से। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। अब मैं आपको एक ही वीडियो या ये बोल सकते हैं एक ही स्लाइड में सारी की सारी नदियों का उद्गम बताने वाला हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपके एग्जाम में डायरेक्टली रूप से प्रश्न बन सकता है। बात करें किसकी, बनास की, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा बनास नदी उद्गमित होती है वो कहाँ से होती है दोस्तों, खमनौर के पहाड़ी क्षेत्र से। सारी नदियों का रिवीजन हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। काली सिंध नदी की अगर मैं बात करूं तो बादली की पहाड़ियां या बागली की पहाड़ियां से उद्गमित होती है, तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र से। बाणगंगा की अगर मैं बात करूं तो ये नदी निकलती कहां से, बेराट के पहाड़ी क्षेत्र से नदी निकलती कौन सी, बाणगंगा। परवन की बात करूं तो दोस्तों ये निकलती कहां से, खरीबोर वाले जो क्षेत्र, परवन की बात करें तो ये मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र से आती है। बेड़च के बारे में मैंने अभी बताया था कि बेड़च नदी का जो उद्गम होता है वो कहाँ से, गोगुंदा के पहाड़ी क्षेत्र से होता है। पार्वती नदी की बात करूं तो ये सीहोर मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र से निकलती है, वो नदी कौन सी वाली है, तो पार्वती है। चंबल की बात करूं तो जनापाव की पहाड़ियां, जनापाव की पहाड़ियां मध्य प्रदेश विंध्याचल पर्वत श्रृंखला वाले क्षेत्र से। और गंभीरी की अगर बात करूं तो अभी पढ़ा था हमने कौन सी, जावत की पहाड़ी क्षेत्र से। तो ये सारी नदियां इंपॉर्टेंट है, मैंने एक ही स्लाइड में आपको बताने की कोशिश की है तो आपको समझ में आ गई होगी। बात करें कांकने की तो आपको पता होगा कि कांकने नदी कोटड़ी गांव की पहाड़ियां जैसलमेर वाले क्षेत्र से उद्गमित होती है, कांकनी या कांकने के रूप में भी इसको जाना जाता है। कांतली की मैं बात करूं तो खंडेला सीकर से उद्गमित होती है, वो नदी कौन सी वाली, तो कांतली नदी। साबी की बात करूं तो सेवर की पहाड़ियां जयपुर वाले क्षेत्र से नदी उद्गमित होती है, कौन सी, साबी नदी है। मेंथा की बात करूं तो यह मनोहरपुरा के पहाड़ी क्षेत्र से निकलती है, वो नदी कौन सी है, मेंथा है। रूपनगढ़ की बात करूं दोस्तों तो नाग पहाड़ अजमेर वाले क्षेत्र से उद्गमित होती है, कौन सी अपनी, रूपनगढ़। घग्गर की बात करें तो घग्गर नदी उद्गमित होती है कालका हिमाचल प्रदेश वाले रीजन से, उसको ध्यान रखिएगा। रूपारेल की बात करें तो थानागाजी फॉरेस्ट रिजर्व अलवर वाले क्षेत्र से उद्गमित होती कौन सी, रूपारेल, इसको ध्यान रखिएगा। बात करें किसकी, साबरमती, तो कोटड़ा झाडोल के पास से उद्गमित होती है, इसको ध्यान रखना है। लूणी की अगर मैं बात करूं तो नाग पहाड़ अजमेर वाले क्षेत्र से उद्गमित होती कौन सी, लूणी नदी। माही की बात करूं तो आम मोरू की पहाड़ियां धार मध्य प्रदेश के निकट से उद्गमित होती है। सोम की बात करूं तो यह नदी उद्गमित होती है दोस्तों कहां से, बिछामेड़ा की पहाड़ियों से।
जाखम की बात करूं तो छोटी सादड़ी वाले क्षेत्र से उद्गमित होती है, इसको ध्यान रखिएगा। और पश्चिमी बनास की बात करूं तो नया सोनवाड़ा सिरोही वाले क्षेत्र से उद्गमित होती है। ये एक ही स्लाइड में मैंने कोशिश की है और मैं आपको फिर बता दूं कि जब तक आपका police का एग्जाम नहीं होगा मैं बार बार इस स्लाइड को ऐड करूंगा और बार बार रिवीजन करवाऊंगा, जिससे आपको आसानी से ये सारे के सारे डेटा याद हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से थार के मरुस्थल किस भाग की जो तल की ऊंचाई वो सबसे मतलब सबसे कम ऊंचाई है? आपको अगर थोड़ा सा पता हो तो अब ये क्वेश्चन कॉमन सेंस के ऊपर था, अगर आपको थोड़ा सा पता है तो आप आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं। आपको पता है ये अरावली है और अरावली के मध्य में झील आता है कौन सा? अजमेर। अजमेर में स्थान है कौन सा? नाग पहाड़ वाला क्षेत्र, और नाग पहाड़ वाले क्षेत्र से एक नदी का उद्गम होता है जो नदी है लूणी नदी। लूणी नदी अजमेर से उद्गमित होते हुए ऊपर की तरफ जाती है कहाँ पे? नागौर में। नागौर से फिर नीचे की तरफ आती है दोस्तों कहाँ पे? पाली में। पाली से फिर ऊपर जाती है जोधपुर में, फिर जालोर, बाड़मेर और जालोर में होती हुई कहाँ पे चली जाती है? तो आगे की तरफ गुजरात वाले रीजन में चली जाती है। तो उद्गमित कहाँ से हो रही है? अजमेर से। अजमेर के बाद अगर मैं थोड़ी सी ऊपर की तरफ बात करूं तो ये नदी उद्गमित होते हुए थोड़ी सी ऊपर की तरफ जाती है, वो जाती है नागौर में। नागौर से नीचे जाती है पाली में और पाली से फिर ऊपर जाती है जोधपुर में, उसके बाद जाती है बाड़मेर में और बाड़मेर के बाद जालोर से होते हुए गुजरात में चली जाती है। अगर आप इसका पैटर्न देख रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से कि उत्तर पश्चिम से ये नीचे की तरफ जा रही है, तो हमें यहाँ से ये पता चल रहा है कि मरुस्थल का जो ढलान है वो कुछ इस टाइप से है, मतलब नीचे की तरफ नदी आ रही है, तो हम ये बोल सकते हैं कि मरुस्थली भाग के दक्षिण की तरफ मरुस्थल की ऊंचाई कम पाई जाती है, इसी कारण से ये लूणी नदी जो है वो दक्षिण की तरफ प्रवाहित हो रही है। इसको आपको ध्यान रखना है। आपका सही उत्तर दक्षिणी भाग होने वाला है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, उत्खात स्थलाकृति पाई जाती है, तो हम सभी को पता है दोस्तों कि उत्खात स्थली स्थलाकृति जो है वो कहाँ पे पाई जाती है। बात करें यहाँ पे सवाई माधोपुर, इसके बाद यहाँ पे करौली और आगे की तरफ आता है कौन सा? धौलपुर। तो ये अपना जो रीजन है वो रीजन कौन सा वाला है? ये सवाई माधोपुर है। अगर बात करें सामान्य रूप से तो सर्वाधिक बीहड़ वाला क्षेत्र पाया जाता है कहाँ पे? सवाई माधोपुर में। डांग की रानी यहाँ पे बीच में आ रही कौन सी है दोस्तों? करौली। और डांग का राजा कहा जाता है किसको? धौलपुर को। तो तीन फैक्ट है यहाँ पे। सर्वाधिक बीहड़ विस्तार की बात करें तो सवाई माधोपुर, लेकिन क्षेत्रफल के आधार पर बीहड़ विस्तार की बात करें तो धौलपुर। बीहड़ की रानी करौली और बीहड़ का राजा धौलपुर को कहा जाता है। तो धौलपुर और सवाई माधोपुर में स्थलाकृति ज्यादा पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ये जो पट्टी पूरी पूरी विस्तारित है चंबल की, ये 480 किलोमीटर की बीहड़ पट्टी विस्तारित है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम में डायरेक्टली रूप से कभी आपसे पूछा जा सकता है, इसको आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, चित्तौड़ का किला अवस्थित है, तो बात करें कहां पर अवस्थित है, आपको ध्यान रखना है मेसा के पठार पर चित्तौड़ का किला दोस्तों अवस्थित है। बीजासन के पठार की अगर मैं बात करूं तो आपको ध्यान रखना है कि ये भीलवाड़ा में है, ये ध्यान रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बोराट के पठार की बात करूं तो गोगुंदा से कुंभलगढ़ तक जो पठार विस्तार है वो कौन सा है? बोराट का पठार। और एक पठार की बात करें तो वो पठार कौन सा है? बिजोलिया बिजोलिया से लेकर भैंसरोडगढ़ तक विस्तारित है, वो ऊपर माल का पठार है। तो ये सारे पठार है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगर बात करें चित्तौड़ में, तो चित्तौड़ में एक तो पठार आता है कौन सा दोस्तों, मानदेसरा का पठार आता है, और एक पठार आता है कौन सा, मेसा का पठार, जिस पर स्थित है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, मेवाड़ और राजस्थान की आन बान शान, ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें, दो तीन को ध्यान रखिएगा। एक पठार आता है कौन सा, काकनबाड़ी का पठार। तो काकनबाड़ी का पठार कहाँ पे, अलवर में। और एक पठार आता है कौन सा, पोतवार का पठार, जिसका विस्तार अलवर से ये बोल सकते हैं कि जयपुर तक विस्तारित है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है, वो पठार कौन सा है दोस्तों, उड़िया का पठार है। और एक पठार आता है कौन सा, आबू का पठार। उड़िया के पठार पर ही हम बोल सकते हैं नक्की झील स्थित है, काफी इंपॉर्टेंट डेटा है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मध्य अरावली में अवस्थित है। मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि खो की ऊंचाई 920 है, जयपुर में अवस्थित है। नाग पहाड़ की ऊंचाई की बात करूं तो 795 कहां पे अवस्थित है, तो बात करेंगे अजमेर में। गुरु शिखर की बात करूं तो यह 1722 या 1727 है, इसको ध्यान रखिएगा, ये कहां पे है आपका सिरोही में। रघुनाथगढ़ की बात करूं तो 1055 है और रघुनाथगढ़ आपका सीकर में है। तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे पूछा है मध्य अरावली, तो नाग पहाड़ आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिख रहा है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है कि राजस्थान में पोमचा एक प्रकार की ओढ़नी पहनी जाती है, तो कब पहनी जाती है? आपको पता रखना है कि यह मां बनने के उत्सव पर पोमचा पहना जाता है, पीला पोमचा और गुलाबी पोमचा आपको ध्यान रखना है। एक तो है गुलाबी, जो कि ये बोल सकते हैं कि बच्ची के जन्म पर पहना जाता है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक पोमचा आता है कौन सा, चीड़ का पोमचा, जो विधवा स्त्रियों के द्वारा हाड़ौती के पठारी क्षेत्र में पहना जाता है, इसको आपको ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि प्राचीन ऐतिहासिक स्थल नगर अवस्थित है। नगरी अगर पूछ लेता तो नगरी तो चला जाता कहाँ पे, चित्तौड़गढ़ में। नगर पूछा है तो ये नगर कहाँ पे है, नवाबों की नगरी टोंक में है। तो नगर तो है वो कहाँ पे दोस्तों, टोंक में है, ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और की अगर मैं बात करूं तो बालाथल की अगर बात करें तो आपको पता है उदयपुर वाले क्षेत्र में सभ्यता स्थल आता है बालाथल वाला, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसके साथ बात करें बागोर, जहां पे कि पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले थे दोस्तों, यह कहाँ पे आता है, भीलवाड़ा कोठारी नदी के किनारे वाले क्षेत्र पर आता है। इसके बाद अगर बात करें रंगमहल की, तो ये कहाँ पे आता है, और रंगमहल और कालीबंगा वाला स्थल आता है, ये अपने हनुमानगढ़ में आता है। किस नदी के किनारे, घग्गर नदी के किनारे। अगले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा महल रणथंभौर में अवस्थित है? हम सभी को पता है वो महल कौन सा है, तो ध्यान रखिएगा जोगी महल। बादल महल कुंभलगढ़ दुर्ग का काफी ज्यादा फेमस है, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि महाराणा प्रताप, वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। चंद्रमहल की बात करूं तो ये जयपुर का चंद्रमहल काफी ज्यादा प्रसिद्ध है, इसको आपको ध्यान रखना है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, गढ़ बिठली इस नाम से भी जाना जाता है, तो गढ़ बिठली माना जाता है कहाँ पे, तारागढ़ के नाम से भी जाना जाता है। पृथ्वीराज सिसोदिया उड़ना राजकुमारी ने सॉरी उड़ना राजकुमार ने अपनी पत्नी तारा के लिए गढ़ बिटली दुर्ग के चारों तरफ परकोटा बनवाया था, तब से उसका नाम क्या कहा जा रहा है? तो तारागढ़ दुर्ग के नाम से उसको जाना जा रहा है। तो गढ़ बिटली ये बिठड़ी पहाड़ी पर स्थित था, इस कारण से इसको गढ़ बिठड़ी कहा जाता था। इसके चारों तरफ पृथ्वीराज सिसोदिया उड़ना राजकुमार ने क्या किया अपनी पत्नी तारा की याद में, क्योंकि उनकी मृत्यु हो गई थी तारा की, तो उसकी याद में एक परकोटा बनवाया, दुर्ग का नाम क्या रख दिया। अब डिटेल से पढ़ते हैं तारागढ़ दुर्ग के बारे में। 1113 ईस्वी में अजय राज ने इसका निर्माण करवाया था। ये गढ़ बिटली पहाड़ी पर स्थित है, इस कारण से इसको गढ़ बिटली दुर्ग भी कहा जाता है। तारा के नाम पे तारागढ़ कहा जाता है। अरावली के मध्य में स्थित होने से अरावली का अरमान और राजस्थान का हृदय इसको कहा जाता है। राजपूताने की कुंजी कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। और राजस्थान के जिब्राल्टर के साथ इसको दूसरे जिब्राल्टर की संज्ञा दी थी बिशप हेबर ने, इसको भी ध्यान रखिएगा। रूठी रानी की छतरी, पृथ्वीराज के घोड़े की मजार, राजस्थान का पहला तरणताल या स्विमिंग पूल इसी में स्थित है। और इसी के नीचे, इस तारागढ़ पहाड़ी के नीचे एक सुरंग स्थित है जिसे शीश खाना के नाम से जाना जाता है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, गरासिया जनजाति की प्रधानता पाई जाती है, तो गरासिया जनजाति पाई जाती कहाँ पे? बारह वाले क्षेत्र में। सिरोही, गरासिया जनजाति पाई जाती कहाँ पे? सिरोही वाले क्षेत्र में। बारह में पाई जाती है दोस्तों कौन सी जनजाति? सहरिया जनजाति। तो गरासिया जनजाति कहाँ पे? सिरोही में मिलती है, इसको ध्यान रखिएगा। भील जनजाति की बात करूं तो बांसवाड़ा में सर्वाधिक पाई जाती है और उदयपुर क्षेत्र में भी पाई जाती है। बात करें मीणा जनजाति की तो ये जयपुर वाले क्षेत्र में पाई जाती है। आप सभी को पता है कि इनसे एक क्वेश्चन भी पूछा गया है, आ, तो उसको ध्यान रखिएगा। जरायम पेशा एक्ट मीणा जनजाति से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मेला वर्ष में दो बार बढ़ता है? आपको ध्यान रखना है। वैसे अधिकतर देवियों के मेले बढ़ते हैं, लेकिन भर्तृहरि का मेला अलवर वाले क्षेत्र में दो बार बढ़ता है, इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, पुरातात्विक सभ्यता स्थल गिलुंड जो है वो किससे संबंधित है? तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो संबंधित है किससे संबंधित है, तो ये पाषाणकालीन संस्कृति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट होगा, ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति से दोस्तों संबंधित है। आभूषण जो सिर पर नहीं पहना जाता है, मेमंद, वैसे ही मंद बुद्धि कहाँ पे होती है? सिर में, तो हम बोलेंगे मेमंद आभूषण कहाँ पे पहना जाता है? सिर में। बोर की बात करें तो भी सिर में है, रखड़ी की बात करें तो भी सिर में है, लेकिन कंदोरा सिर में नहीं पहना जाता है, कमर पे। आपको पता होगा एक तो कंदोरा होता है, एक होता है कौन सा कंदोरी, एक होता है कौन सा कंडोरू, एक होता है कौन सा कणकत्ती, एक होता है कंडोरू। ये सारे के सारे आभूषण कहाँ के हैं? तो ध्यान रखिएगा ये कमर के आभूषण है। मैं सारे सिर के आभूषण आपको बता देता हूँ कौन कौन से वाले हैं। एक तो है कौन सा दामिनी, एक है पेंदा, एक है सांकली, एक है हाकली, एक है खींच, एक है चांद सूरज, एक है ताबीज। ताबीज ज मत करिएगा, ताबीज तो गले का बनता है। शीश, टीका टिकड़ी, रखड़ी, गेड़ी, झालर, हीकड़ा, ताता, सुरमंग, मेमंद, एग्जाम में पूछा हो प्रश्न मेमंद वाला, श्रृंगार, बालापास, गोफण, बालों में गुथा जाने वाला आभूषण ध्यान रखिएगा गोफण है, थुंडी और डेरी, ये सारे आभूषण कहाँ के सिर के हैं। इसमें से कोई टपकेगा मैं आपको बता देता हूँ कौन सा पूछा हुआ है। दामिनी पूछा हुआ है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। सांकली पूछा हुआ है, ये भी ध्यान रखना है। ताबीज पूछा हुआ है क्योंकि कंफ्यूज करेगा आपको ताबीज के साथ, ये पूछा हुआ है, इसके साथ टीका पूछा हुआ है, आपको ध्यान रखना है। एक और पूछा हुआ है सुरमंग, एक पूछा हुआ है मेमन, एक पूछा हुआ है कौन सा सिंगार और एक पूछा हुआ है गोपन। तो ये तो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, बचे हुए को जरूर ध्यान रखिएगा। पुष्कर पशु मेला कब आयोजित होता है? तो हमें पता है कि कार्तिक माह में, कार्तिक शुक्ल ग्यारह से पूर्णिमा तक ये मेला लगता है। अब पुष्कर का मेला कार्तिक में लगता है तो कार्तिक के अन्य मेले कौन कौन से वाले हैं ध्यान रखिएगा। एक तो केवड़ा पशु मेला लगता है राजसमंद में, ये लग, ये भी कार्तिक में ही लगता है। बात करें एक कपिल धारा का मेला और एक कपिल मुनि का मेला, कपिल धारा और कपिल मुनि का मेला भी कब लगता है तो आपको ध्यान रखना है ये भी कार्तिक में ही लगता है। बात करें एक और कौन सा मेला तो चंद्रभागा मेला, ये भी झालरापाटन झालावाड़ में कार्तिक में ही बढ़ता है। तो मैं फिर से बता दूं, पुष्कर मेला, केवड़ा पशु मेला, कपिल धारा, कपिल मुनि और चंद्रभागा मेला, ये सारे मेले किस में कार्तिक माह में आयोजित होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। मेरी स्पीड थोड़ी फास्ट लग रही हो तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत सारी डिटेल हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है। अंबिका माता मंदिर अवस्थित है जगत उदयपुर में दोस्तों, अंबिका माता मंदिर अवस्थित है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मेवाड़ के खजुराहो के रूप में भी आपको ध्यान रखना है। हाड़ौती के खजुराहो के रूप में किसको जाना जाता है? बंड देवरा बारा वाले को जाना जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। राजस्थान का खजुराहो किसे कहा जाता है ये आप मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा शासक ब्लू पोट्री को संरक्षण दिया था? बात करें ब्लू पोट्री की तो इसका दूसरा नाम कौन सा है तो ध्यान रखिएगा इसको रईस पोट्री के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि कॉस्टिंग काफी ज्यादा आती है, इस कारण से इसको रईस पोट्री कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। बात करें तो किसने संरक्षण दिया था तो जयपुर के राजा कौन थे? सवाई राम सिंह जी थे जिन्होंने इसको संरक्षण दिया था, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। रईस पोट्री के नाम से इस ब्लू पोट्री को जाना जाता है। ब्लू पोट्री का जादूगर कौन है ये मुझे कमेंट में लिख के आप जरूर बताइए। क्वेश्चन का आंसर देंगे तो एक बहुत अच्छे तरीके से आप इन चीजों को समझ पाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि आ, कौन सा नृत्य जनजाति में नहीं आता है? तो हमें पता है कि वाला नृत्य जो है वो गरासिया जनजाति गरासिया जनजाति के द्वारा किया जाता है। गवरी जो है वे ध्यान रखिएगा भील जनजाति से संबंधित है। मांदल जो है वो गरासिया जनजाति से संबंधित है, लेकिन घूमर किसी से संबंधित नहीं है। घूमर को बहुत सारे नामों से जाना जाता है, इसे राजस्थान का रजवाड़ी नृत्य भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसे ये बोल सकते हैं महलों का नृत्य भी बोल सकते हैं। इसी को राजस्थान में नृत्यों का सिरमौर और नृत्यों की आत्मा भी इसको कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। घूमर काफी ज्यादा प्रसिद्ध है, काफी इंपॉर्टेंट नृत्य है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट है कि कूचामनी ख्याल के प्रवर्तक कौन थे? एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है। लच्छी राम जी जो थे वो कूचामनी ख्याल के प्रवर्तक दोस्तों माने जाते हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। कमायाचा मांगणियार समुदाय के द्वारा, तो क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था कि कमायाचा किस के द्वारा, तो मांगणियार जाति के द्वारा बहुत ऐसे प्रयोग किया जाता है। यह लकड़ी के एकल टुकड़े से बनाया जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। इसमें तीन मुख्य तंतु बकरे की आंत से बनाए जाते हैं, यह भी सटीक है। कमायाचा वायलिन का अग्रगामी है, तो यह गलत है, इसको आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के अनुयायी मेव भी थे? तो आपको ध्यान रखना है कि वो संप्रदाय लालदासी था, जिसके कौन थे? तो अनुयायी मेव से संबंधित भी थे। अब सिंगल फैक्ट के रूप में आपसे क्वेश्चन है और इसका फिलिंग द ब्लैंक के रूप में आपको आंसर भरना है। नसीराबाद का विद्रोह कब हुआ था? आपको ध्यान रखना है 28 मई। कब हुआ दोस्तों? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद का विद्रोह होता है। सिंगल वन लाइनर में अगर आप फिलिंग द ब्लैंक को, अब इन क्वेश्चन का आंसर आपकी जिम्मेदारी का आप मुझे कमेंट में लिख के बताएंगे। इससे आप कितने अच्छे तरीके से क्वेश्चन को समझ पाएंगे। एक बार बिना देखे अगर आपने आंसर दे दिया आप परमानेंट कभी नहीं भूल पाएंगे। तो ध्यान रखिएगा नसीराबाद का जो विद्रोह होता है वो 28 मई अठारह सौ सत्तावन को होता है, बिल्कुल करेक्ट है। मेवाड़ भील कोर की स्थापना ध्यान रखिएगा सरदार सिंह जी के द्वारा 1841 में की गई थी। राजपूताना रेजिडेंसी की स्थापना 1832 में की गई थी, पहले दिल्ली में की गई थी लेकिन बाद में राजस्थान में अजमेर वाले क्षेत्र में 1832 में राजपूताना रेजिडेंसी की स्थापना की गई। लेकिन अंग्रेजों को गर्मी ज़्यादा लगती थी तो इसका मुख्यालय एक और बनाया गया 1845 में, वो सिरोही में बनाया गया था, ध्यान रखिएगा आबू वाले क्षेत्र में। हुडा सम्मेलन के बारे में si के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था, तो अध्यक्षता किसके द्वारा की गई ये कमेंट में लिख के बताइएगा। लेकिन इसकी तारीख जो है वो कौन सी है? 17 जुलाई 1734 इसकी तारीख बनती है, इसको ध्यान रखिएगा। मानगढ़ पहाड़ी का हत्याकांड जो हुआ है वो 17 नवंबर को हुआ है। कब हुआ है? 17 नवंबर 1913 को हुआ है। तो ये सारे फैक्ट मैंने डिस्कस किए। नसीराबाद का विद्रोह 28 मई अठारह सौ सत्तावन, मेवाड़ भील कोर की स्थापना 1841, राजपूताना रेजिडेंसी की स्थापना 1832, हुडा सम्मेलन की जो ये बात करेंगे 17 जुलाई 1734 और हुडा भीलवाड़ा में पड़ता है, ये ध्यान रखिएगा। और मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड जो हुआ है वो ध्यान रखिएगा 17 नवंबर 1913 को हुआ है। ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। 28 मई अठारह सौ सत्तावन इसको ध्यान रखना है। राजपूताना रेजिडेंसी की स्थापना जो ग्रीष्मकाल की 1845, राजपूताना रेजिडेंसी सामान्य स्थापना 1832, मेवाड़ भील कोर की स्थापना 1841, हुडा सम्मेलन 1734 और 17 नवंबर 1913 और ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है। 1841 मेवाड़ भील कोर की स्थापना। कोशिश की है कि कम समय में आपका रिवीजन कैसे ज़्यादा हो, ये मेरी तरफ से प्रयास है, आपकी तरफ से आप सजेशन दे सकते हैं। वीडियो देखने के लिए सारे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।